Hello friends, welcome to Solar Gyan and RE news channel. अभी अभी जस्ट हम सबको पता है कि जो GST का रेट है, आ, जो सोलर और विंड कंपोनेंट्स हैं उसमें पाँच परसेंट से बारह परसेंट इंक्रीज़ कर दिया है गवर्नमेंट ने, और उसका क्या इफ़ेक्ट रहेगा आइए उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड बता दूं। तो GST काउंसिल की सेवनटीन सितंबर 2021 को मीटिंग हुई थी, जिसमें GST काउंसिल ने ये रिकमेंड किया था GST rate on RE sector जो पाँच परसेंट से बारह परसेंट, और जो उसमें जो आरई कंपोनेंट्स हैं उसे मेनली जो है आपका सोलर सेल और मॉड्यूल्स हैं, विंड टर्बाइन है and all components of solar plants, जो कि इससे पहले पाँच परसेंट हुआ करता था, उसमें पाँच परसेंट से बारह परसेंट है। और इसके रिगार्डिंग जो है थर्टीएथ सितंबर 2021 का इसका नोटिफिकेशन भी इशू हो गया है, जिसके बाद ये जो GST रेट है ये already came into effect from first October 2021, ये ऑलरेडी इफेक्ट्स में आ गया है। इसमें थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर ये भी बता दूँ कि जो मान लीजिए बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं ऐसे जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है और जिनका ऑलरेडी टेंडर हो गया है, रिवर्स ऑक्शन हो गया है, एल भी इशू हो गया है। इसके बाद जो GST रेट इसमें इंक्रीज़ कर दिया गया पाँच परसेंट से बारह परसेंट, तो जो उनके जो सोलर पैनल हैं चाहे जो विंड जो टर्बाइन है उनके रेट बढ़ जाएंगे, तो उसका क्या रिपरकशन है। तो जो भी पब्लिक टेंडर्स होते हैं, पब्लिक टेंडर्स मेनली जो गवर्नमेंट टेंडर्स निकालती है, स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट के एजेंसीज टेंडर निकालती है, उस टेंडर्स में जो क्या होता है जनरली जो जो एग्रीमेंट होता है, पावर परचेज एग्रीमेंट जिसको बोलते हैं, जो एग्रीमेंट्स होता है उसमें उसमें एक क्लॉज होता है, चेंज ऑफ लॉ क्लॉज होता है। तो change change of law clause में ये इसमें होता है कि अगर गवर्नमेंट कोई भी अगर टैक्सेस या अगर कोई ड्यूटी इंक्रीज करती है, टैक्सेस जैसे कि GST रेट हो गया और भी कोई अदर टैक्सेस हैं, या ड्यूटी है safeguard duty, anti dumping duty, इस टाइप से कोई अगर ड्यूटी इंक्रीज होती है तो ऑलरेडी चेंज इन लॉ में ये इसको कवर किया जाएगा और इसका जो फाइनल इम्पैक्ट है उसको उसका बेनिफिट मिलेगा, वो उसमें आ जाएगा। लेकिन जो ओपन एक्सिस और सोलर जो रूफटॉप सेक्टर है, ये इसमें ये बैडली इफेक्ट आएंगे क्योंकि इसमें कोई टेंडर के थ्रू होता नहीं है और इसका सीधे सीधे इम्पैक्ट जो है टैरिफ पे ही आता है। ये ऑब्वियसली सारे जो जितने प्रोडक्ट हैं, अगर सोलर विंड की बात करते हैं तो कोई भी हो, फाइनल इम्पैक्ट टैरिफ पे ही आएगा इसमें। बट इसमें ओपन एक्सिस और सोलर रूफटॉप सेक्टर्स में क्या होता है कि इसमें एक म्यूचुअल एग्रीमेंट होता है, थोड़ा सा डिस्प्यूट इसमें आ जाता है कि इसको मतलब किस तरीके से पास ऑन किया जाए।
ओवरऑल वैसे higher cost will be passed on to the customers resulting in the solar and higher solar wind tariff. और उसमें भी सेम ही होता है, उसमें भी सोलर और विंड टैरिफ जो भी है, जो पब्लिक सेक्टर की बात करें, पब्लिक टेंडर्स की बात करते हैं, उसमें भी सेम ही इफेक्ट रहता है। फाइनली मतलब टैरिफ ही इंक्रीज होती है। और जो अभी नोटिफिकेशन की बात कर रहे हैं कि जो notification already came into effect, vide notification number dated eight oblique twenty twenty one, thirty September twenty twenty one, इस नोटिफिकेशन के हिसाब से जो ये जो GST रेट हुआ करता था सोलर और विंड सेक्टर का, ये शेड्यूल वन में हुआ करता था, आ, जो कि जो अर्लियर इसके notification one oblique two zero one seven था डेटेड ट्वेंटी जून ट्वेंटी, उस शेड्यूल वन से हटा करके अब ये जो GST रेट है आपका आरई सेक्टर से रिलेटेड सोलर विंड सेक्टर, इसको शेड्यूल टू में कर दिया गया है। तो शेड्यूल टू में करने से क्या होता है, शेड्यूल टू में जितने रेट हैं बेसिकली वो सारे बारह परसेंट वाले आपके रेट हैं। अगर हम बात करते हैं कि इसका इम्पैक्ट कैसे रहेगा, जी जो GST इंक्रीज हुआ है पाँच परसेंट से बारह परसेंट जो चेंजेस किए हैं, उसका फाइनली इम्पैक्ट कैसे रहेगा, तो ऑब्वियसली जानते हैं फाइनल प्रोडक्ट जो सोलर और विंड अगर हम कंपोनेंट की बात करते हैं तो उसका फाइनल प्रोडक्ट आपका क्या है, फाइनल प्रोडक्ट हमारा इलेक्ट्रिसिटी ही है, सोलर इलेक्ट्रिसिटी या विंड इलेक्ट्रिसिटी जो भी है, मतलब फाइनल हमारा इलेक्ट्रिसिटी है। तो ऑब्वियसली इसका फाइनल इम्पैक्ट इलेक्ट्रिसिटी पे पड़ेगा और इलेक्ट्रिसिटी मीन्स इसका जो अगर बात करें टैरिफ की, तो इसका फाइनल इम्पैक्ट टैरिफ पे ही जाएगा और टैरिफ इसका इंक्रीज होगा। और अब ऑलरेडी अगर इधर रिसेंट अगर जितने हम बात करते हैं, जितने भी टेंडर्स हैं, तो उसमें रेट टैरिफ थोड़ा सा हायर साइड पे ही है। उसका दो तीन मेजर फैक्टर्स हैं। एक तो ये है कि जो कमोडिटी जो प्राइसेस हैं, जैसे सोलर पैनल्स हैं, सोलर पैनल्स के रेट भी ऑलरेडी बढ़े हुए हैं, प्लस जो अदर मटेरियल हैं जो बैलेंस ऑफ सिस्टम में लगते हैं आपके, जैसे स्टील हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, जो ये सब जो आपके कमोडिटी अदर हैं, इनके भी रेट्स बढ़े हुए हैं। तो इनका ऑलरेडी इस प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस में ऑलरेडी इम्पैक्ट तो सोलर टैरिफ पर तो है ही। इसके साथ साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के थ्रू ये नोटिफिकेशन ऑलरेडी निकला हुआ है कि जो बेसिक कस्टम ड्यूटी है ये ऑलरेडी आपका सोलर मॉड्यूल पर फोर्टी परसेंट और ट्वेंटी फाइव परसेंट जो सोलर सेल है ऑलरेडी आपके इसके अप्रैल 2022 से अप्लीकेबल हो जाएंगे। तो अभी जितने टेंडर्स निकल रहे हैं आपके आज की डेट में, ऑलरेडी इस इम्पैक्ट को कंसीडर किया जा रहा है, क्योंकि जो टेंडर्स निकलते हैं कंक्लूड होते होते आपका रिवर्स ऑक्शन हो जाता है। रिवर्स ऑक्शन होने के बाद फिर P P L Y issue होता है, एल वाई इशू होने के बाद पी पी ए साइन होता है, पी पी ए साइन होने के बाद फिर उसके बाद आपका fifteen months, eighteen months, twelve months जो भी कमीशनिंग पीरियड का जो ड्यूरेशन दिया जाता है। तो ये जो अप्रैल जो इधर जितने सारे टेंडर्स निकल रहे हैं ये अप्रैल बाईस के बाद ही आपके प्रोजेक्ट्स आएंगे। तो उसका जो इम्पैक्ट है, जो बीसीडी जो इंक्रीज जो ऑलरेडी किया गया है फोर्टी परसेंट और ट्वेंटी फाइव परसेंट, उसका ऑलरेडी डेवलपर्स इस इम्पैक्ट को कंसीडर करते हुए टैरिफ में भी कंसीडर कर रहे हैं। तो इसकी वजह से ऑलरेडी टैरिफ तो बढ़ ही रही है।
साथ साथ में ये GST भी आपका पाँच परसेंट से बारह परसेंट इंक्रीज़ कर दिया गया, तो इसका भी इम्पैक्ट आएगा। और जो इसका एक्सपर्ट हैं, जो इस फील्ड के एक्सपर्ट हैं, उनका ये मानना है कि इसके जो कैपिटल कॉस्ट है, जो GST पाँच परसेंट से बारह परसेंट इंक्रीज़ की गई है, तो इससे कैपिटल कॉस्ट में फोर पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास इंक्रीज़ हो जाएगा। और कैपिटल कॉस्ट में इंक्रीज होने से जो इसका टैरिफ पोर्शन है, टैरिफ पोर्शन जो आपका जो इम्पैक्ट आएगा फाइनल टैरिफ पे, वो आपका टैरिफ दस पैसा पर यूनिट पर भी इसका इम्पैक्ट आएगा इस GST के इंक्रीज होने से। और मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे ये भी अपडेट कर दूँ कि अब तक का जो लोवेस्ट सोलर टैरिफ रहा है, जो बिडिंग के थ्रू जो निकल के आया था, वो आपका दिसंबर 2020 में आया था। और इसमें जो टैरिफ, जो गुजरात का एक टेंडर था जी का, उसमें टैरिफ आया था और मिनिमम टैरिफ उसमें 1.99 पर यूनिट निकल के आया था। वो दिसंबर 2022 में जो निकल के आया था वो मिनिमम टैरिफ था। उसके बाद ये अपवर्ड स्विंग पे है और आज की डेट में जो टैरिफ जो है वो थोड़ा सा फ्लक्चुएट कर रहा है, लेकिन फिर भी ये मिनिमम टैरिफ था। और अभी आज की डेट में two point twenty two, two point thirty, two point forty इस टाइप से टैरिफ आ रहा है। उसके दो मेजर रीजन थे। उसका दो मेजर रीजन ये था कि आपका बीसीडी जो था, बेसिक कस्टम ड्यूटी जो था, वो आपका सोलर मॉड्यूल्स पर फोर्टी परसेंट और सोलर सेल पर जो ट्वेंटी फाइव परसेंट है वो उसका इफेक्ट था। प्लस दूसरा इफेक्ट आपका ए एल एम एम था, मतलब ministry of new and renewable energy ने एक मैंडेटरी कर दिया कि जितने पब्लिक टेंडर्स होंगे, पब्लिक जिनका जो लार्ज इफेक्ट है, जिसमें कि जो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट टेंडर्स निकालती हैं, हाँ, उसमें जो प्रोजेक्ट्स लाएंगे it should be from the L M A L M list, approved list of model manufacturers जो लिस्ट है, जिसमें कि जो इम्पैनल्ड आपके जो मैन्युफैक्चरर्स हैं या इम्पैनल्ड जो पैनल्स होंगे, बस उन्हीं से लिया जा सकता है। तो उसका भी एक इम्पैक्ट था, दो मेजर इम्पैक्ट था। थर्ड इम्पैक्ट आपका GST का आ गया अभी आपका पाँच परसेंट से जो बारह परसेंट है, तो इसका भी इम्पैक्ट आएगा ही, जिसका भी मैंने अभी जब जिक्र किया कि दस परसेंट जो एक्सपर्ट हैं दस पैसा पर यूनिट की बात कर रहे हैं कि इसका टैरिफ इम्पैक्ट आएगा। अब हम बात करते हैं कि इसको जो इम्पैक्ट है इसका मैन्युफैक्चरर्स और ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर्स पर क्या इम्पैक्ट आएगा। तो मैन्युफैक्चरर्स पर कोई इसका खास इफेक्ट नहीं आएगा। इसका रीज़न ये है कि जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो भी इसके जो कंपोनेंट है, मान लीजिए अगर हम विंड टरबाइन की बात कर रहे हैं तो विंड टरबाइन के जो कंपोनेंट्स जो मैन्युफैक्चरर्स लेते हैं, अगर उनका बारह परसेंट ड्यूटी है और फाइनल प्रोडक्ट भी बारह परसेंट है, तो वो उसको पास ऑन कर देंगे। सेम सोलर मैन्युफैक्चरर्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो कंपोनेंट है, जो सोलर कंपोनेंट है, उस पर अगर बारह परसेंट लग रहा है और फाइनल प्रोडक्ट भी बारह परसेंट है, तो बहुत ज़्यादा इसमें मैन्युफैक्चरर्स पर इफेक्ट नहीं आएगा, उसको पास ऑन कर देंगे। अब हम बात करते हैं ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर्स की। तो ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर्स का क्या होगा? तो EPC contractors for solar and wind farms will now pay thirteen point eight percent on the EPC services compare to eight point nine percent earlier.
तो ये बेसिकली ये 13.8 परसेंट और 8.9 परसेंट ये फिगर कहाँ से आ रही है उसके बारे में यहाँ पर जान लेते हैं। बेसिकली ये क्या हुआ कि जो नोटिफिकेशन जो आपका है ये सोलर और विंड का जो आरई सेक्टर के लिए निकला है इसमें, तो इसमें आज की डेट में कोई डेवलपर है, वो क्या करता है कि किसी को कॉन्ट्रैक्ट देता है, ईपीसी कॉन्ट्रैक्ट को देता है ये प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के लिए ऑर्डर प्लेस करता है। तो जो ऑर्डर प्लेस करता है ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर को, तो उसमें क्या होता है कि मटेरियल प्लस सर्विसेज दोनों कंपोनेंट होते हैं। तो गवर्नमेंट ने इस चीज़ को यहाँ पर ये बोला है कि जो ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर है, जो टोटल प्रोजेक्ट वैल्यू है, मान लीजिए हंड्रेड रुपीज़ की जो टोटल प्रोडक्ट वैल्यू है, तो उसमें जो सेवेंटी परसेंट जो कंपोनेंट होगा it will be considered as a material part, और जो थर्टी परसेंट जो कंपोनेंट है it will be considered as a service part. अगर आप ऑब्वियसली कहीं अगर आप रूफ टॉप सोलर प्रोजेक्ट्स लगाने किसी को दे रहे हैं, अपने घर पे आप एग्जांपल ले लीजिए कि किसी को हमें अगर कॉन्ट्रैक्ट देना है प्रोजेक्ट लगाने के लिए, तो अगर देते हैं तो दोनों वो मटेरियल भी लाएगा प्लस आपका लगाएगा भी, सर्विसेज भी देगा, वो आपका प्रोजेक्ट लगाने के लिए जो सर्विसेज होते हैं वो भी देगा। तो उसको यहाँ पर जो गवर्नमेंट ने सेवेंटी थर्टी रेशियो में कंपोनेंट में डिवाइड किया गया है, seventy percent on the material part, thirty percent on the services part. तो अगर हम लोग बात करते हैं ये आपका 8.9 परसेंट जो फिगर है जो पहले था 8.9 फिगर 9 पॉइंट परसेंट का मतलब ये है कि जो 70 परसेंट ऑफ द 5 परसेंट, जो 70 परसेंट जो पोर्शन है it will be considered as a material part, और मटेरियल पर जो, जो आपका जो GST था पाँच परसेंट लगता था, और जो thirty percent component is considered as a service part, जो ऑलरेडी सर्विस पर अठारह परसेंट GST लगता है। तो दोनों का जो इफेक्टिव हुआ करता था जो रेट 8.9 परसेंट होता था, अब ये बढ़ करके इफेक्टिवली क्या हो जाएगा, अब 70 परसेंट जो कंपोनेंट है मटेरियल पार्ट का वो 12 परसेंट हो गया, और 30 परसेंट सेम आपका अठारह परसेंट ही है, तो इसका जो इफेक्टिव रेट है वो 13.8 परसेंट हो गया। तो आप समझ ही रहे होंगे कि जो टोटल कंपोजिट जो कंपोनेंट हो गया, total GST component EPC contractor के लिए, वो आपका 13.8 परसेंट हो गया, पहले आपका 8.9 परसेंट हुआ करता था। अब इसका इफेक्ट क्या है बेसिकली, तो इसका इफेक्ट ये है कि as a result of this there is a some narrowing of the duty structure on the input versus output even for the EPC contractor. Gap कम हो गया, उसका गैप कैसे कम हो गया, the gap between input and output rate faced by the EPC contractor which was earlier at 4.9 percent, वो डिफरेंस यहाँ पर केवल मटेरियल पार्ट से लिया गया। पहले आप जैसे ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर है, वो मटेरियल कहीं ना कहीं मटेरियल परचेज करेगा आ, किसी थर्ड पार्टी से या मैन्युफैक्चरर से, तो उस पर पाँच परसेंट पे करता था, और फाइनली जो क्लेम करता था आपका तो एट पॉइंट नाइन परसेंट क्लेम करता था, क्योंकि थर्टी परसेंट आपका सर्विस भी चार्ज उसमें क्लेम करता था। तो जो फाइव परसेंट वो पे करता था और एट पॉइंट नाइन परसेंट क्लेम करता था, जो गैप था बेसिकली वो आपका गैप आप देख सकते हैं कि कितना था, थ्री पॉइंट नाइन परसेंट का गैप हुआ करता था। लेकिन अब आज की डेट में क्या होगा, बारह परसेंट पे करेगा वो मटेरियल परचेस करने के लिए, लेकिन क्लेम आपका थर्टीन पॉइंट, क्लेम आपका थर्टीन पॉइंट एट परसेंट करेगा। तो जो गैप है ये गैप कम हो गया। तो अगर देखा जाए तो ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इनपुट और आउटपुट क्रेडिट का जो गैप है वो पहले ज़्यादा था और अब वो गैप कम हो गया है। तो एक तरह से हम बोल सकते हैं कि ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर भी के लिए थोड़ा सा एडवांटेज ही है। अगर हम अब इम्पोर्ट की बात करते हैं तो इसका जो GST बढ़ा है इसका इम्पोर्ट पर क्या इम्पैक्ट आएगा। तो on imports of solar cell and module similar changes would occur, same he rate रहता है। द IGST जो है IGST and imports which is equal to GST of domestic manufacturers would see a similar increase. Basically अगर हम लोग कहीं बाहर से मटेरियल इंपोर्ट करते हैं तो उसमें तीन चार मेजर कंपोनेंट होते हैं। तो बेसिक कस्टम ड्यूटी होता है, सेफ गार्ड ड्यूटी होता है, IGST होता है। जो बेसिक कस्टम ड्यूटी आज की डेट में नील है और सेफ गार्ड ड्यूटी भी नील है क्योंकि जुलाई तक ही था इस सेफ गार्ड ड्यूटी का, वो भी ख़त्म हो गया। जो IGST कंपोनेंट होता है, IGST component is similar to the GST component. तो पहले पाँच परसेंट था और अब पाँच परसेंट बढ़कर का बारह परसेंट हो गया, तो IGST भी आपका पाँच परसेंट से बढ़कर बारह परसेंट हो गया है। और जैसा कि जस्ट अभी पहले मैंने बताया था आपको कि अप्रैल 2020 से जो BCD रेट है आपका, ये आपका सोलर सेल पर 25 परसेंट अप्लीकेबल हो जाएगा और सोलर मॉड्यूल पर 40 परसेंट इंक्रीज हो जाएगा। तो ये जो GST रिवीजन का जो इम्पैक्ट आएगा पाँच परसेंट से बारह परसेंट, तो फाइनल जो इम्पैक्ट आएगा आपका ये 42.8 परसेंट आपका सोलर सेल्स पे आएगा और आपका सोलर मॉड्यूल पर 61.28 परसेंट आपका फाइनल इम्पैक्ट आएगा अप्रैल आफ्टर अप्रैल 2022, जो फर्स्ट अप्रैल 2022 से जो रेट होगा इसका फाइनल इस GST के इंक्रीज होने की वजह से ये आपका 42.8 परसेंट ऑन सोलर सेल और आपका मॉड्यूल पर 61.28 परसेंट हो जाएगा। और अगर हम डेवलपर की बात करते हैं तो सबसे जो ज़्यादा वर्स्ट अफेक्टेड अगर जो है इसमें डेवलपर होगा, उसका रीज़न ये है कि जो फाइनल अगर हम लोग बात करते हैं, जो भी रेट इंक्रीज होता है जो भी है, तो इसका फाइनल प्रोडक्ट क्या है, सोलर सेल और मॉड्यूल्स की हम लोग बात करते हैं या विंड टर्बाइन की बात करें तो फाइनल प्रोडक्ट आपका इसमें इलेक्ट्रिसिटी है। और अभी आज की डेट में जो इलेक्ट्रिसिटी जो है, इलेक्ट्रिसिटी पर जो ड्यूटी लग, लगती है वो GST में इंक्लूडेड नहीं है इसमें, तो इसलिए फाइनल प्रोडक्ट पर जो डेवलपर है इसको पास ऑन नहीं कर पाता है। तो इनपुट और आउटपुट जो क्रेडिट का जो डिफरेंस है सबसे ज़्यादा डेवलपर के पास ही होता है इसमें, क्योंकि डेवलपर के पास ये जो रेट है आपका ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर को जो पे करेगा 13.8 परसेंट करता है, ये आगे पास ऑन नहीं कर पाता है। क्यों? क्योंकि जो इसमें टैरिफ है, टैरिफ इज़, जो टैरिफ पर जो ड्यूटी लगती है, tariff is not under the GST, electricity जो है GST के अंदर नहीं आता इसमें। If the developers avails the services of turnkey EPC contractor for solar and wind plant construction, the accumulation will be 13, जैसे कि जस्ट मैंने बताया इसमें कि जो EPC contractor है वो क्लेम करता है डेवलपर से 13.8% क्लेम करेगा, क्योंकि 70% आपका जो लगता है मटेरियल पार्ट पर लगता है आपका जो GST रेट है, और 30% आपका सर्विसेज वाला लगता है, तो इफेक्टिवली आपका 13.8% बनेगा। तो डेवलपर मैन्युफैक्चरर्स तो डेवलपर से क्लेम कर लेगा, लेकिन डेवलपर्स जो ये है ये इसके पास क्रेडिट एक्यूमुलेट होता जाएगा, ये क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी में जो डिस्कॉम को चाहे किसी और पार्टीज़ को बेचता बेचता है तो उसको पास ऑन नहीं कर सकता है, क्योंकि जो इलेक्ट्रिसिटी है ये GST में के अंडर नहीं आता, इसलिए तो इसलिए एक्यूमुलेशन बढ़ता जाएगा डेवलपर्स के पास में। अर्लियर ये 8.9% था जो कि बढ़ करके अब 13.8% हो गया है डेवलपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। और इसमें ये जस्ट एक सजेशन है कि government should seriously consider to bring electricity under the GST to address this anomaly of the credit accumulation, क्योंकि क्रेडिट डेवलपर के पास इकट्ठा होता जाता है और ये पास ऑन नहीं कर पाता है ये, तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है डेवलपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। होप दोस्तों कि मेरा जो ये वीडियो है आपका impact of GST on RE sector आप लोगों को अच्छा लगा होगा। <clears throat> अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो आप लोग लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और अपने दोस्तों को भी फॉरवर्ड करिए। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।